ओम शांति ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे, मीठे बच्चे, अपनी जांच करो कि कितना समय बाप की स्मृति में रही, रहते हैं। किस, कितना समय बाप की स्मृति रहती है, ये चेक करना। बाप की स्मृति का मतलब क्या हुआ? केवल बाबा बाबा करना, आत्मिक स्थिति में रहना कि मैं कौन हूँ और मेरा कौन है, ये स्मृति में रखना है। तो बाबा पूछ रहा है कि बताओ तुम कितने समय तक बाप की स्मृति में रहते हो? इस स्थिति में देहभान में नहीं, वो तो भक्ति होता है, क्योंकि स्मृति में है ही फायदा और विस्मृति में घाटा। तो स्मृति जब हम आत्मिक स्वरूप में बाबा को याद करते हैं तो सोचते हैं कि बाबा ये ऐसा कर रहा, ये ऐसा कर रहा, तो बाबा तुरंत ज्ञान को टच करता है। बच्चे सबका रोल है, तुम इसमें क्यों फंस रहे हो? तुमसे जितना हो रहा तुम करो, बाकी डिटैच, डिटैच हो जाओ। अगर कोई कुछ कर भी रहा तो तुम्हारा हिसाब किताब है, चुपतू करो, तो कितना आसान कर देता है बाबा। लेकिन जब देहभान में सोचते हैं कैसा है बेटा, कैसा परिवार, कैसा पति, कैसा धन, कैसा, हर तरह का सवाल आ जाता है। तो इसीलिए बाबा कहता है कि जब विस्मृति होते हो आत्मिक स्थिति से तो तुम्हारा घाटा होता है, और स्मृति होता है तो फायदा होता है। तो किस स्थिति में रहना है? स्मृति, आत्मिक स्मृति में रहना है। प्रश्न है, इस पापात्माओं की दुनिया में कौन सी बात बिल्कुल असंभव है और क्यों? असंभव शब्द आज यूज कर रहा बाबा, क्यों, कौन सी बात असंभव है? उत्तर है, यहाँ कोई हमें पुण्यात्मा, कोई कहे हम पुण्यात्मा है, ये बिल्कुल असंभव है। कलयुग में, कलयुग में बिना स्वार्थ के कोई कुछ करता ही नहीं है। अगर कहीं धन भी दान दे रहा है तो कुछ ना कुछ स्वार्थ जरूर रहता है, कुछ मान शान की इच्छा हो, कुछ मांगने की इच्छा हो, कहीं ना कोई कुछ ना कुछ आस रहती है। क्योंकि दुनिया ही कलयुगी तमो प्रधान है। ये क-, दुनिया कैसी है? कलयुगी तमो प्रधान है। मनुष्य जिसको पुण्य का काम समझते वह भी पाप हो जाता है। जाके मंदिर में पूजा किए, पंडितों को दान दिए, सोचते हम लोग पुण्य कमा रहे हैं, वो भी बाबा कहता पाप हो जाता है। तो क्योंकि हर कर्म विकारों की वशीभूत होकर करते हैं। पंडित भी ले रहा तो वो अपने फायदे के लिए ले रहा है। हम भी सोच रहे हैं कि चलो जो भी है दान पुण्य कर रहे हैं तो मेरा फायदा होगा, अच्छा होगा, लेकिन हम किसको दे रहे हैं, किस स्थिति में दे रहे हैं, किस भाव से दे रहे हैं, ये सब चेक होता है कि हम क्या कर रहे हैं। जो ले रहा है क्या वो सही जगह लगा रहा है उस पैसे को? तो बाबा कहता हर कर्म विकारों के वशीभूत होता है। ओम शांति।
यह तो बच्चे समझते होंगे कि हम अभी ब्रह्मा के बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं, फिर बाद में होते हैं देवी देवता। यह भी तुम समझते हो, दूसरा कोई नहीं समझते। तुम जानते हो हम ब्रह्मा कुमार कुमारियां बेहद की पढ़ाई पढ़ रहे हैं। ये हद की पढ़ाई नहीं कि कोई डॉक्टर इंजीनियर बना दे। बाबा बेहद की पढ़ाई देवी देवता बना रहा है। एक दो जन्म नहीं, इक्कीस जन्मों के लिए आपको तोड़ेगा मरोड़ेगा, हर तरह से बाबा परीक्षा लेगा कि इक्कीस जन्म चला पाएगा ये राज्य। ऐसे ही थोड़ी सौंप देंगे किसी को। तो बाबा हमें इक्कीस जन्मों के लिए हर तरह से चेक करता है। तो चौरासी जन्मों की ये पढ़ाई, बेहद की पढ़ाई तुम पढ़ते हो, सृष्टि चक्र की पढ़ाई भी पढ़ती हैं। फिर तुमको यह शिक्षा मिलती है कि पवित्र बनना है। यहाँ तुम बैठे बच्चे बाप को तो याद जरूर करते हो, किस लिए याद करते हो? पावन बनने के लिए। पावन माना तन से भी पवित्र, मन बुद्धि से भी पवित्र, भाव भावना से भी पवित्र, है ना, सब तरह से पवित्र हो जाना है। तो अपने से दिल से पूछो, सच सच हम बाप की याद में अब बैठे हैं थे या माया रावण की बुद्धि तरफ ले गई? किधर बैठे थे? मतलब कोई देहधारी।
तो
तो बाबा पूछता है कि जब तुम बाबा को याद करते हो तो तुम्हारा मन बुद्धि कहीं रावण की दुनिया में तो नहीं चला जाता है कि धन क्या है, कैसे आएगा, परिस्थितियों को याद करना, देहधारियों को याद करना, ये सब सब क्या है? एक माया है। और जिसको हम बाबा की जगह में उसको याद कर रहे हैं। आप बाबा याद करें कि सेवा और बाबा किस तरह से सेवा हो, बाबा ये जीवन एकदम समर्पित कर दे एकदम, तो बाबा क्या ख्याल नहीं रखेगा? हम जितना कर रहे हैं ना उससे ज़्यादा वो ख्याल रखेगा, लेकिन हम फंसे नहीं। पहले हम लोगों का संस्कार बाबा सुधारेगा, ऐसा ही नहीं। तो चेक करो कि बुद्धि कहाँ कहाँ चली जाती है। बाप ने कहा है माँ मेकअप याद करो तो पाप कटे। पहले तो पाप कटवाएगा ना बाबा, मेहनत भी करवाएगा और पहले कर्जा चुकतू करवाएगा। कर्ज है हम लोगों का, जो कर्मों का कर्ज है उसमें गाली खाना होगा, मार भी खाना होगा, सब कुछ धोखा सब कुछ सहन करना होगा। आपको सहन करना पड़ेगा, झेलना पड़ेगा, और उससे नहीं सहन करेंगे तो कुछ और रीति से सहन तो करना ही पड़ता है। तो अब अपने से पूछना है कि हम बाबा की याद में रहे या बुद्धि कहीं कहीं चली गई, क्या होता है यहाँ पर, कुछ तो नहीं हो रहा है। फिर बुद्धि चला जाता विकारों की तरफ कि हम ऐसे कर लें वैसे कर लें। तो स्मृति रहनी चाहिए क्या, कितना समय हम बाबा की याद में रहे। बाबा की याद माना निर्विकारी स्थिति, एकदम कोई विकार का अंश नहीं। तो कितना समय हमारी बुद्धि कहाँ कहाँ चली गई, ये सब बाबा आज केवल चेक और स्मृति स्वरूप बनने के लिए बोल रहा है बाबा। अपनी अवस्था को देखो, जितना टाइम बाप को याद करोगे उससे ही पावन बनोगे। जमा और ना ना का तो पोता मेल रखना है, जमा और ना का भी पोता मेल रखना है। आदत होगी तो याद भी रहेगा। जमा मतलब याद करना, पूरी अच्छी तरह से चलना, और ना मतलब कितना घाटा कर रहे हो, तो लिखते रहेंगे। डायरी तो सबके पॉकेट में रहती है ना। बाबा कहता डायरी रखो कि हम इस समय क्या सोचे, इस समय हम क्या किए। जो भी व्यापार वाले होते हैं उन्हों के पास हद की डायरी होती है हमेशा। कोई कुछ सामान लिखा दिया कि ये सामान चाहिए, तुरंत डायरी निकाले, नोट कर लिए। डायरी होता है ना, उसी तरह हम भी नोट करें कि मेरा मन बुद्धि कहाँ कहाँ व्यर्थ में चला गया। तुम्हारी है बेहद की डायरी। अब देखिए डायरी हमारे पास तो नहीं है, लेकिन मन बुद्धि में चेक करते रहना है। तो तुमको अपना चार्ट नोट करना। बाप का फरमान है, धंधा आदि सब कुछ करो, परंतु कुछ समय निकालकर मेरे को अच्छे से याद करो। कैसे याद करना? एकदम आत्मिक स्वरूप में। अपने पोता मेल को देखकर फायदा बढ़ाते जाओ, घाटा ना डालो। तुम्हारी युद्ध तो है ना। बाबा कहता हमारा तो युद्ध चलेगा ही, अंदर में चल रहा ना, क्या करे कैसे करे, लेकिन फिर बाबा को याद करेंगे, बाबा आप मेरे साथ हैं, सब अच्छे से अच्छा होना है। तो सेकंड में फायदा और सेकंड में घाटा कर देते हो। अच्छे से याद किए तो फायदा और खराब से याद किए तो घाटा हो जाता है। तो झट मालूम पड़ता है हमने फायदा कितना किया और घाटा कितना किया। अब खाने को ही ले लीजिए ना, कि जब खाना खाने बैठते बाबा को याद करते हैं, एक दो कोर ही तक अंदर में रहता है, और उसके बाद फिर जितना कोर खाते हैं ना, बुद्धि इधर उधर भगा ही देती है माया। पूरा याद करते हैं, पूरा खाना में नहीं होता है। तो सोचिए कितना बुद्धि तेज है, है ना। तो हमारी बुद्धि नहीं सुधारी, हम दूसरों की बुद्धि सुधारने चले। तो तुम व्यापारी हो ना, कोई बिरला या व्यापार करे, स्मृति से फायदा है, विस्मृति से घाटा है। लेकिन बाबा क्लियर करा, अगर तुम स्मृति स्वरूप में रहते हो तो फायदा है, और विस्मृति स्वरूप में हो जाते हो तो घाटा हो जाएगा। तो यह अपनी जांच करनी है। जिनको ऊंचा पद लेना वो चेक करेंगे, ओनारा लगा रहेगा, चिंता लगा रहेगा, नहीं बाबा हमको इधर उधर की बातें याद नहीं करनी है। देखिए हम कितना समय विस्मृति में रहे, कितना समय मेरा इधर उधर चला गया, यह तो तुम बच्चे जानते हो। हम सब आत्माओं का बाप पतित पावन है। हम असल में कौन है? आत्मा है, शरीर तो नहीं है। तो अपने घर से आए हैं, यहाँ शरीर लेकर पाठ बजाते, क्लियर करा बाबा कि हम आत्मा हैं, ऊपर से आए, जन्म लिए, जन्म लेने के बाद जो माता पिता बने वो बोले देखो ये तुम्हारा भाई है, ये तुम्हारी बहन है, फिर बड़े हुए, शादी ब्याह हुआ, ये तुम्हारा पति बनता गया। उसके बाद जब शरीर छूटेगा तो कोई साथ जाएगा क्या? फिर अकेले थे, अकेले हो जाएंगे।
तो बाबा कहता चेक करो, शरीर विनाशी है, शरीर के पीछे मत भागो। आत्मा विनाशी है, संस्कार भी आत्मा में ले जाती है। तो अगर आप चिंता करते हैं तो चिंता का संस्कार बन जाएगा। तो बाबा पूछते हैं तो हे आत्मा याद करो, इस जन्म के छोटेपन में कोई उल्टा काम तो नहीं किया?
हाँ ओम शांति।
इस जन्म के छोटेपन का मतलब होता है कि आप ज्ञान में आए, आप बड़े हैं शरीर से, लेकिन ज्ञान में अभी पूरी तरह से ज्ञानी नहीं बने हैं, तो ये छोटापन हुआ। तो छोटेपन में कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं? याद करो कौन सी गलती की है। तीन चार वर्ष से लेकर याद तो रहता है ना, हमने छोटेपन में कैसे बिताया, क्या क्या किया, अभी ज्ञान में आ रहे जगह जगह क्या गलती हो रहा है। तो गलती कभी कभी क्या होता है कि सामने वाला दस बार बोला तो हम भी दो चार बार सुना देते हैं, है ना, चुप तो नहीं रहे। तो सहन, पहले तो सहन करना होता है, फिर समाना होता है, तब वो शक्ति जागृत होता है। तो छोटेपन में हमने कैसे बिताया, क्या क्या किया, कोई भी बात दिल अंदर खाती तो नहीं है, मतलब कोई ऐसा गलती कर दिया अंदर में, बेकार ऐसा किए, बेकार ऐसा किए, तो ऐसा तो नहीं हो रहा अंदर में। तो याद करो, सतयुग में पाप कर्म होते ही नहीं, पूछने की बात नहीं रहती, पूछने की बात नहीं रहती। सतयुग में तो कोई गलती होगा ही नहीं, यहाँ ही गलती बाबा के ज्ञान में चलकर ही गलती। हम भी एक गलती किए थे, उसको गलती भी नहीं कहेंगे क्योंकि जानकारी ही नहीं था कुछ, ज्ञान में आए जितना जानकारी उसके अनुसार एक्यूरेट कर रहे थे, लेकिन वो गलती हो गया। बाबा को सौंपी कि बाबा हमको तो मालूम ही नहीं था, कोई बताया ही नहीं, तो फिर बाबा को बता दी, उसके बाद ठीक हो गया। उसके बाद अपने आप को सुधारे और हम अपनी गलतियों से दूसरों को भी सुधाराएं कि नहीं तुमसे ये गलती नहीं होना चाहिए। तो यहाँ तो पाप होते ही हैं। मनुष्य जिसको पुण्य का काम समझते वह भी पाप ही है। यह है ही पाप आत्माओं की दुनिया, ये पाप आत्माओं की दुनिया है। तुम्हारी लेन देन भी है पाप आत्माओं से। लेन देन किससे हो रहा है? पाप आत्माओं से। तो आपका पुण्य खाता थोड़ी, लेकिन अगर हम उसको सौंप दे कि ये जो कुछ भी लेन देन हो रहा है बाबा आप दे रहे हैं, आप ले रहे हैं, तो आपका पुण्य हो जाएगा। तो पुण्य आत्मा यहाँ ही है, यहाँ है ही नहीं। पुण्य आत्माओं की दुनिया में फिर एक भी पाप आत्मा नहीं होगी। सतयुग में पाप आत्माओं की दुनिया में एक भी पुण्य आत्मा नहीं हो सकती है। बाबा क्लियर करा सतयुग और कलयुग का। जिन गुरुओं के चरणों में गिरते हो वो कोई पुण्य आत्मा नहीं है। <laughs> बाबा क्लियर कर रहा है कि जो गुरुओं के चरणों में हम कितना हम लोग पैर छूते थे, धोते थे, तो बाबा क्लियर करा कि वो भी कोई पुण्य आत्मा नहीं है। यह तो है ही कलयुग, सो भी तमो प्रधान, तो यहाँ कैसे सतो प्रधान आपको गुरु मिल जाएगा।
तो इसमें कोई पुण्यात्मा होना ही असंभव है, कलयुग के अति में जा रहा है। तो पुण्यात्मा बनने के लिए बाप को बुलाती हैं कि आकर हमको पावन आत्मा बनाओ। ऐसे नहीं कि कोई बहुत दान पुण्य करते हैं, धर्मशाला आदि बनाते हैं तो वो कोई पुण्य आत्मा है, वो भी किसी लालच में बना रहा है। धन बहुत आ गया, अब धन को कहाँ लगाएँ, इन्वेस्ट कहाँ करें, चलो धर्मशाला खोल दिए, पुण्य भी हो रहा है, पाप से पैसा कमाया हुआ है और उसको पुण्य के खाते में लगा दे रहा है। तो सोच रहा पुण्य कमा रहे हैं, तो उसके पीछे क्या उसका भाव भावना वो तो बाबा जान रहा ना। तो नहीं, शादियों आदि के लिए कितना हॉल बना देते हैं, यह कोई पुण्य थोड़ी है, विकारों में गिरा दिए, शादी करा दिए आज कि हम इतनी बच्चियों का शादी करवा रहे हैं, तो ये क्या पुण्य होगा? विकारों में ढकेल रहे हैं। तो बाबा कहता इनडायरेक्टली विकार में गिराना भी बाबा कहता बहुत बड़ा पाप है। <clears throat> तो यह समझने की बात है, यह है रावण राज, पाप आत्माओं की असुर दुनिया, आसुरी दुनिया, जहाँ देवताई संस्कार नहीं है। देवताई माना पवित्रता होना चाहिए। तो इन बातों को सिवाय तुम्हारे कोई जानता ही नहीं। रावण भल हैं परंतु उनको पहचानते थोड़े ही हैं, पहचानते अपने अंदर के विकारों को नहीं जानते। हम लोग अपने अंदर को चेक नहीं कर पाते कि मेरे अंदर क्या क्या रावण का संस्कार है। शिव का चित्र भी है परंतु पहचानते तो नहीं थे कि ये हमारा पिता है। तो बड़े बड़े शिवलिंग आदि बनाते हैं, फिर भी कह देते नाम रूप से न्यारा सर्वव्यापी। इसीलिए बाप ने कहा यदा यदा ही धर्म से, जब जब धर्म की अति ग्लानि होगी मैं धरती पर आऊंगा और सभी धर्मों का विनाश कर एक धर्म की स्थापना कराऊंगा। सभी धर्मों का विनाश मतलब देह का सब धर्म, तुम माता हो, पिता हो, भाई हो, बंधु हो, सखा हो, पति हो, पत्नी हो, सब धर्म का अंत, मैं आत्मा हूँ, बस बात खत्म। तो भारत में ही शिव बाबा की ग्लानि भी होती है। जो बाप तुमको विश्व का मालिक बनाते हैं, तुम मनुष्य की मत पर चलकर देखो उनकी कितनी ग्लानि करते हो कि हर चीज में बोलते हो परमात्मा है, कोई मार काट कर रहा है भगवान करवा रहा है, दुख सुख भगवान दे रहा है, ग्लानि कर रहे हैं। मनुष्य मत और ईश्वरीय मत का किताब भी है ना, यह भी तुम जानते हो, समझते हो कि हम श्रीमत पर देवता बनते हैं। अगर हम देने वाला संस्कार रख रहे हैं तो भी हम देवता नहीं बन रहे। जब हम श्रीमत के अनुसार चलते तब हम देवता बनते हैं। तो रावण मत पर आसुरी मनुष्य बन जाते हैं। मनुष्य मत को आसुरी मत कहा जाता है। आसुरी कर्तव्य ही करते रहते हैं, दुख देने का भाव रहता है, मतलब हम मेरा मान शान बढ़ जाए, मेरा इज्जत बढ़ जाए, ये सब भी क्या है, रावण का मत है। बाबा का बनने के बाद भी ये सब आ रहा है, सेवा भाव नहीं है लेकिन दिखावा है, तो ये भी पाप कर्म में आ रहा है। तो मूल बात ईश्वर को सर्वव्यापी कह देते हैं। कच्छ मच्छ अवतार बहुत सारा बोला गया है, तो कितने आसुरी छीछी बन गए। तुम्हारी आत्मा कच्छ मच्छ अवतार नहीं लेती। अगर ले ले कच्छ मच्छ अवतार तो क्या बात करे वो, कुछ बात ही नहीं करे। मतलब अवतार लिया केवल एक चीज का विनाश करके खत्म हो गया उसका कहानी।
हाँ? तो बाबा आता इतना वो पावरफुल है कि एक बार आया धरती पर कलयुग के अंत में संगम युग पर और चारों युगों को तैयार करके चला जाता है बाबा। तो मनुष्य एक बार बच्चे को जन्म दिया जाता है, वो बचपन से फिर बुढ़ापा तक चलता है कि हर युवावस्था में अलग जन्म दिए, बालावस्था में अलग जन्म दिए, बुढ़ापा में अलग जन्म दिए, ऐसा होता है क्या? ऐसा तो नहीं होता है। तो अभी तुम समझते हो हम कच्छ मच्छ थोड़े ही बनते हैं, चौरासी लाख है। योनि थोड़े ही लेते हैं। अभी तुम बाप की, तुमको बाप की श्रीमत मिलती है, बच्चे चौरासी जन्म लेते हैं। चौरासी और चौरासी लाख का कितना परसेंटेज कहेंगे? झूठ तो पूरा झूठ, सच की रत्ती भर भी नहीं है। अभी आज देखिए लाख का मतलब क्या क्या होता है, एक तो लाख, दूसरा लाख मतलब लक्ष्य, दूसरा लाख मतलब लक्ष्य होता है, और तीसरा लाख मतलब देखना होता है। तो यहाँ पर शास्त्रों में जो लिखा हुआ है कि लख चौरासी, अपने चौरासी जन्मों को देखो, तो देखने का शब्द गुम कर दिया और लाख शब्द आ गया कि चौरासी लाख जन्म, तो झूठ हो गया ना, तो कितना झूठ आ गया। तो रत्ती भर भी इसमें सच नहीं है। इनका भी अर्थ समझना चाहिए ना कि लख चौरासी का मतलब क्या होता है, कि अपने चौरासी जन्मों को देखना है। भारत का हाल देखो क्या हो गया है। भारत सचखंड था जिसको हैविन कहा जाता है, आधा कल्प राम राज, आधा कल्प है रावण राज। कैसा बन गया अभी? एकदम तमो प्रधान बन गया है। रावण राज को आसुरी संप्रदाय कहेंगे। कितना कड़ा अक्षर दे दिया ना कि राम संप्रदाय को रावण संप्रदाय, आसुरी संप्रदाय कहा गया है। आधा कल्प देवताओं का राज्य चलता है। बाप ने समझाया है Lakshmi Narayan the first, the second, Lakshmi Narayan the first, Lakshmi Narayan the second, the third, मतलब जैसे Edward the first, Edward the second चलता था अंग्रेजों के समय में। तो ये अंग्रेजों के समय का क्यों चला? क्योंकि लक्ष्मी नारायण का वैसा राज्य चला ना, उनका कॉपी कृष्ण के जगह में नाम क्राइस्ट और डिनास्टी का नाम इस ढंग से चला। तो जैसे एडवर्ड the first second होता है ना, तो इसका एग्जाम्पल देके हम लोग इसको समझते हैं लक्ष्मी नारायण के राज्य को, जबकि कॉपी किया गया लक्ष्मी नारायण के राज्य के लिए। तो पहला, पहली पीढ़ी दूसरी पीढ़ी चलती है। तुम्हारा पहले पहले होता है सूर्यवंशी राज्य, फिर होता है चंद्रवंशी। तो बाप ने आकर ड्रामा के राज को अच्छी रीति समझा दिया। सूर्यवंशी राज में आठ जन्म हो गया, चंद्रवंशी राज्य आया तो बारह जन्म हो गया। तो तुम्हारे शास्त्रों में ये सब बातें नहीं लिखी हुई हैं, ये सब क्लियर करके, इतना बाबा क्लियर करके हम लोगों को समझा रहा है। कोई कोई शास्त्रों में थोड़ी लकीरें लगा, लगाई हुई है, परंतु उस समय जिन्होंने पुस्तक बनाए उन्होंने कुछ भी नहीं समझा, मतलब मन बुद्धि में आता गया, लिखता गया।
अभी देखिए कि परसों रोज मुरली में क्या चला, अचानक से पूछा जाए तो आप नहीं बता पाएँगे। कल की मुरली पूछा जाए तो नहीं बता पाएँगे। अब जब हम ज्ञान लिए हम लोग, बहुत अच्छे से समझ गए, उसके बाद 2500 साल तक सतयुग त्रेता में रहे। अच्छा भूलेंगे कि नहीं ज्ञान को? अब द्वापर से धीरे धीरे याद आ गया तो मर्ज इमर्ज सब कुछ चला तो वो लिख डाले। जो जो याद आता गया लिखते गए, समझ में कुछ नहीं था कि क्या लिख रहे हैं। तो बाबा भी जब बनारस गए थे उस समय यह दुनिया अच्छी नहीं लगती थी बाबा को। वहाँ सारी दीवारों पर बैठ लकीर बैठ लगाते रहते थे मतलब अंदर में बुद्धि चलता था, ऐसा कल्प वृक्ष होना चाहिए तो दीवारों पे चीज चीज के बनाते रहते थे। कल्प वृक्ष, स्वास्तिका, ये सब, और रात देखते उनको कुछ होश नहीं रहता था कि हम क्या बना रहे हैं, बस हाथ चलता रहता था। तो बाप ये सब कराते थे, परंतु हम तो उस समय बच्चे थे ना, हम तो बच्चे थे, मतलब जो बाबा,
ज्ञान ज्ञान में अभी तुरंत थे ना इसी के बच्चे।
हाँ बाबा अपने आप को बोल रहा है, ब्रह्मा बाबा, कि हम भी तो उस समय बच्चे थे। कैसे बच्चा चीसता है ना दीवार में, तो ब्रह्मा बाबा भी चीसते थे और कल्प वृक्ष बना रहे, कुछ समझ में नहीं आता था लेकिन बनाते रहते थे।
हम्म।
तो ब्रह्मा बाबा अपने लिए, हम भी तो बच्चे थे ना उस समय, तो पूरा समझ में आता नहीं था, बस कोई है जो हमसे ये कराता है। विनाश देखो तो अंदर में खुशी हो भी थी, विनाश देखा तो बाबा को खुशी भी थी कि हम तो राजा बनने वाले, हम तो कृष्ण बनने वाले हैं। रात को सोते थे तो जैसे उड़ते रहते थे, परंतु कुछ समझ में आता ही नहीं था। तो उसी तरह हम लोगों का भी स्थिति हो रहा है कि करवा रहा कोई और, और हम लोग सोच रहे हैं कि क्या होगा कैसे होगा, लेकिन कराने वाला बाबा कराता जा रहा है और रास्ता अपने आप खुलता है। जैसे बोलते हैं ना, नदी बहती है, रास्ता खुलता जाता है, तो बस चलते जाना, जो होगा बाबा समझेगा। तो ऐसे ऐसे लकीरें खींचते रहते थे। कोई ताकत है जिसने प्रवेश किया है। हम वंडर खाते थे, मतलब ये समझते थे कि कोई तो कुछ करा रहा है, लेकिन वंडर खाते थे। पहले तो धंधा आदि करते थे, फिर क्या हुआ, कोई कोई को देखते थे तो झट ध्यान में चले जाते थे वो लोग। जैसे कि बाबा दिए देखा किसी को, अब वो आंख बंद कर लिया, वो ध्यान में चला गया। अब बाबा ताजुब करता था कि ये आंख बंद क्यों कर लिया, कराने वाला बाबा दृष्टि देता था, कहता था ये क्या होता है, जिसको देखता हूँ उसकी आंखें ही बंद हो जाती हैं। <laughs> उस समय बाबा को भी ये सब ताज्जुब लगता है। अभी हम लोगों को ताज्जुब नहीं लग रहा कि कैसे हो रहा है, अपने आप सब कुछ होता जा रहा है। और हम लोग तो एकदम लगता बाबा को बोलते बाबा हम लोग एकदम साधारण है, कैसे करेंगे, कराने वाले तुम हो बाबा, अब तुम समझो। तो पूछते थे क्या देखा, तो कहते थे बैकुंठ देखा, कृष्ण देखा। जिस जो आंख बंद कर लेती थी तो वो पूछते थे कि क्या देखा, तो बोलते थे हम तो कृष्ण को देख कर आए, हम तो बैकुंठ देख कर आए। अब ब्रह्मा बाबा का कोई दोष था? कुछ नहीं। तो ये सब समझने की बातें हुई ना, इसीलिए सब कुछ छोड़कर बनारस चले गए समझने के लिए, थोड़ा दिन के लिए डिटैच हो गए थे।
तो बाबा कहते हैं कि इसी चलते मतलब ये सब जो हो रहा था ना ब्रह्मा बाबा के जीवन में तो इसलिए सब कुछ छोड़कर साइलेंस में जाना चाहते थे मतलब शांति में जाकर विचार करना चाहते थे। तो इसलिए वो बनारस चले गए समझने के लिए। सारा दिन बैठा रहता था एकदम मतलब शांति वाला स्थान में बनारस भी गए ना तो एकदम किनारा जाके बैठते थे बाबा और सोचते थे कि ये सब क्या हो रहा है। तो शुरुआत में ऐसा होता है कि क्या हो रहा है मेरे साथ, किससे शेयर करेंगे? तो अंदर ही अंदर चिंतन चलता था। तो पेंसिल और दीवार, और कोई धंधा नहीं। बनारस में गए ना, पेंसिल और दीवार, बस चित्र बनाते रहते थे। बेबी थे ना, ब्रह्मा बाबा भी बेबी थे उस समय। शरीर से नहीं बोला जा रहा, बुद्धि से बेबी थे। तो ऐसे ऐसे जब देखा तो समझा, अब ये कुछ करना नहीं है। मतलब अंदर में चलने लगा कि अब धंधा धोरी कुछ नहीं करना है। धंधा आदि छोड़ना पड़ेगा। खुशी थी ये गदाई छोड़नी है, लेकिन बिज़नेस छोड़ने में भी ना उनको खुशी हो रहा था कि ये गदाई है, केवल मतलब केवल मेहनत करो, केवल एक जन्म के लिए कमाओ, क्यों ना हम बेहद की सेवा में लग जाएँ। तो रावण राज्य है ना ये, रावण पर गधे का शीश दिखाते हैं। तो ख्याल हुआ यह रजाई नहीं, ये गदाई है। ब्रह्मा बाबा को एहसास हुआ कि ये क्या है, केवल कमा रहे हैं और पाप कर्म में लगा रहे हैं, अब हमको ये सब छोड़ देना है, अब हमको रजाई लेना है, कृष्ण बनना है। तो गधा घड़ी घड़ी मिट्टी में लथेड़ कर धोबी के कपड़े सब खराब कर देता है। गधा को कितना भी आप नहला धुला दें, और क्या करेगा वो गधा कि आप पूरा श्रृंगार कीजिए उसको, और जाकर जब तक वो धूल मिट्टी में नहीं अपने आप को करेगा ना, वो फिर भी सुधरेगा नहीं, वो करके ही गुजरेगा। तो यहाँ भी बहुत ऐसे बच्चे हैं ना कि जो ज्ञान में सुनते हैं और थोड़ा बहुत नहीं पूरा हुआ जाके विकारों में गंदे हो जाते हैं, तो उसको बाबा बोलता है गधा है, उसको गधा का मिसाल देते हैं। तो सारा चीज खराब कर देता, कपड़े सारा खराब कर देता। कपड़े कौन सा खराब करते हैं? जो बाबा के बच्चे विकारों में गिरते हैं, बाबा का जो ज्ञान गुण शक्ति है ना वो खराब कर देते हैं, ट्रेटर बन जाते हैं। तो बाप भी करते हैं तुम क्या थे, अब तुम्हारी अवस्था क्या हो गई है, चेक करो कि पहले क्या थे अब क्या बन गए हो। यह बाप ही बैठ समझाती हैं और यह दादा भी समझाते हैं, दोनों का चलता रहता है ज्ञान। ज्ञान में अच्छी रीति समझाते हैं वह तीखे कहेंगे। अब बाबा कहता जो अच्छी रीति से समझ कर समझा रहे हैं वो तीखे जाएँगे। नंबरवार तो है ना, तुम बच्चे भी समझते हो यह राजधानी स्थापन हो रही है, सब एक जैसे नहीं बनेंगे। सब कुछ चाहिए, दास दासी तक चाहिए, साहूकार भी चाहिए, प्रजा भी चाहिए, तो जरूर नंबरवार पद पाएँगे। आत्मा ही अपना पार्ट कल्प कल्प बजाती है, सब एक समान ज्ञान नहीं उठाएँगे, ये भी क्लियर है। अब पेड़ में देखिए पत्ता कोई छोटा होता है, कोई बड़ा होता है, कोई हरा, कोई सूखा हुआ, कोई कली होता है, कोई फूल होता है, कोई फल होता है। उसी तरह यहाँ भी नंबरवार है। यह स्थापना ही वंडरफुल हो रहा है ना, कितना वंडरफुल है। शुरू में ये सब क्वेश्चन उठता था कि बाबा सब तो आप ही के बच्चे, फिर राजा किसी को क्यों बना देंगे और किसी को दास दासी।
लेकिन दिखने में आ रहा है कि दास दासी खुद ही हम लोग बन जाते हैं। कैसे? कि जब हमको अपने मन बुद्धि पर कंट्रोल नहीं रहता, अपने कर्मेंद्रियों पे कंट्रोल नहीं रहता, श्रीमत का उल्लंघन करते हैं तो हम दास दासी का रोल है। तो दूसरे कोई स्थापना का ज्ञान थोड़े ही देते हैं। समझो, सिख धर्म की स्थापना हुई, शुद्ध आत्मा ने प्रवेश किया, गुरु नानक के अंदर शुद्ध आत्मा ने प्रवेश किया। कुछ समय के बाद सिख धर्म की स्थापना हुई, उन्हों का हेड कौन? गुरु नानक। उन्हों का हेड कौन? गुरु नानक। उसने आकर जप साहेब बनाया। पहले तो नई आत्माएं ही होंगी, क्योंकि पवित्र आत्मा होती है, मतलब जो भी उनके कुल में आएंगी ऊपर से वो पवित्र होंगी। पवित्र को महान आत्मा कहते हैं। सुप्रीम तो एक बाप को कहा जाता है, वह धर्म स्थापन करते हैं तो महान कहेंगे, परंतु नंबरवार पीछे आते हैं। 500 वर्ष पहले एक आत्मा आई, आकर सिख धर्म स्थापन किया। उस समय ग्रंथ कहाँ से आएगा बताओ? अच्छा, गुरु नानक आए और सबको ज्ञान देने लगे। अभी देखिए गुरु नानक कैसे सिख धर्म स्थापन किए, कुछ क्वालिटी को मुसलमान से लिए, कुछ क्वालिटी को हिंदू से लिए। अभी इसीलिए मिल दिखता है ना कि दोनों का दिखता है वो चीज, और इस तरह से धर्म स्थापन किए वो। अब वो जब शरीर छोड़ दिए तब फिर उसके बाद शास्त्र बना। तो उस समय ग्रंथ कहाँ से आएगा? जरूर सुखमनी जप साहब आदि बाद में बनाए होंगे। क्या शिक्षा देती हैं? उमंग आता है तो बाप ही बैठ कर बैठकर बाप की महिमा करती हैं। बाकी ये पुस्तक आदि बाप बाद में बनते। शुरुआत में जो गुरु नानक थे वो केवल ज्ञान देते थे, गीता का ज्ञान पढ़ते थे और वो फिर ज्ञान देते थे अच्छे से, और उनके जाने के बाद फिर शास्त्र बनाया गया। तो जब जब बहुत हो तब तो शास्त्र बने, पढ़ने वाले भी तो चाहिए। शास्त्र बनाने के बाद कोई पढ़ने वाला भी तो चाहिए। सबके शास्त्र पीछे बने होंगे। जब भक्ति मार्ग शुरू हो तब शास्त्र पढ़े, तो ज्ञान चाहिए ना, ज्ञान चाहिए तो पहले सतो प्रधान होंगे, फिर सतो रजो तमो में आते हैं। जब बहुत वृद्धि हो तो महिमा हो और शास्त्र आदि बने, नहीं तो वृद्धि कौन करे? वृद्धि कौन करे? शुरुआत में शास्त्र बन, बन जाए और वृद्धि हुआ ही नहीं तो कौन पढ़ेगा उसको? तो पहले वृद्धि हुआ, फॉलोवर्स बने हैं ना, तो सिख धर्म की आत्माएं आवे, आकर फॉलो करें, तो वो ऊपर से आत्माएं जो उनकी डिनास्टी की थी वो आती चली गई और उनका वृद्धि होता गया। उसमें बहुत टाइम चाहिए। तो आज देखिए, आज सिखों का थोड़ा सा पावरफुल स्टेज बन गया है। तो नई आत्मा जो आती है उनको दुख तो हो नहीं सकता है। जो नई आत्मा आई वो तो बिल्कुल प्योर है। तो लॉ नहीं कहता आत्मा सतो प्रधान से सतो रजो तमो में आवे तब दुख हो। <clears throat> बाबा के इतना बोल रहा, सतो रजता सतो प्रधान हम लोगों का स्थिति सतयुग में, फिर सतो, फिर रजो द्वापर में, फिर तमो कलयुग में, उसके बाद दुख होता है जब तमो प्रधानता में घुसते हैं। लॉ भी है ना, तीन चौथाई से ज्यादा सुख होता है।
तो यहाँ मिक्सअप हो गया, रावण संप्रदाय भी है तो राम संप्रदाय भी है, यहाँ पर मिक्सअप हुआ है। अभी तो संपूर्ण बने नहीं है ना। अभी क्लियर कर रहा बाबा कि देखिए बाबा का बच्चा भल बन गए, लेकिन संपूर्ण नहीं कोई बने हैं। तो इसमें कभी राम का सम, गुण आ जाता है, कभी रावण का गुण आ जाता है। तो संपूर्ण बनेंगे तो शरीर ही छोड़ देंगे। अभी कोई भी संपूर्ण नहीं बना है। कर्मातीत अवस्था वाले कोई को दुख हो न सके, कोई दुख हो न सके, वह इस छीछी दुनिया में रह नहीं सकते, वह चले जाएँगे। बाकी जो रहेंगे वह कर्मातीत नहीं बने होंगे। अभी अभी जो रह रहे हैं वो कर्मातीत नहीं बने हैं। सब तो एक साथ कर्मातीत हो भी नहीं सकेंगे, सब एक साथ नहीं बनेंगे। तो भल विनाश होता है तो कुछ बचेंगे ना, प्रलय नहीं होती है। प्रलय का मतलब होता है एकदम खत्म हो जाना, खत्म नहीं होगा दुनिया। थोड़ी सी बीज रखते हैं तब तो फिर बीजारोपण करेंगे। गाते हैं राम गयो रावण गयो गयो सकल परिवार। तो राम का बहुत बड़ा परिवार था, हमारा परिवार तो थोड़ा सा है। हम लोगों का परिवार कितना छोटा है, कितना लोग भक्ति मार्ग में भीड़ लग जाता है। अब बाबा के बच्चे तो जगह जगह थोड़े थोड़े हैं, तो वह कितने ढेर धर्म के हैं। <clears throat> वास्तव में सबसे बड़ा परिवार हमारा ही होना चाहिए। कैसे? सबसे पहले हम लोग आए,
सबसे अब परमात्मा के बच्चे हैं।
हाँ नहीं सतयुग में आए ना तो हमारे ही ना सारे बच्चे होंगे, तो सबसे बड़ा डिनास्टी हम लोग का होना चाहिए कुल। लेकिन हम लोग भी कन्वर्ट होते चले गए।
कन्वर्ट होते चले गए मुस्लिम ईसाई में।
हाँ, क्योंकि देवी देवता धर्म सबसे पहला है। अभी तो सब मिक्सअप हो गए ना, मतलब कुछ मुसलमान बन गए, कोई सिख बन गए, कोई ईसाई बन गए, कोई हिंदू बन गए, इस तरह से बट गए हैं। तो क्रिश्चियन बहुत बन गए हैं। जहाँ मनुष्य सुख देखता है उधर भाग जाता है। पोजीशन देखते हैं कि इधर पोजीशन मिल रहा है तो उस धर्म के बन जाते हैं। जब जब पोप आता है तो बहुत क्रिश्चियन बनते हैं, फिर वृद्धि भी बहुत होती है। सतयुग में तो एक बच्चा एक बच्ची होती है। सतयुग में एक बच्चा एक बच्ची, यहाँ तो देखिए बारह पंद्रह भी कर लेते हैं बच्चा, और कोई धर्म की ऐसी वृद्धि नहीं होती है। आज मुसलमानों लोग का क्या लिखा हुआ है कि जितना भी बच्चा पैदा करो, हाँ बच्चा करते जाओ। तो आज बाबा कहता है कि वहाँ सतयुग में एक बच्चा एक बच्ची, उससे ज्यादा नहीं रखेंगे। अभी देखो सबसे क्रिश्चियन तीखे जा रहे हैं, जो बहुत बच्चे पैदा करते हैं उनको इनाम देते हैं, क्योंकि उन्हों का तो मनुष्य चाहिए ना, उनको तो वृद्धि चाहिए। जो मिलिट्री लश्कर काम में आएगा, है तो सब क्रिश्चियन, रसिया अमेरिका सब क्रिश्चियन है। एक कहानी है ना, दो बंदर लड़े माखन बिल्ला खा गया, यह भी ड्रामा बना हुआ है। आगे तो हिंदू मुसलमान इकट्ठे रहते थे, अब जब अलग हुए तो पाकिस्तान की नई रजाई खड़ी हो गई, यह भी ड्रामा बना हुआ है। दो लड़ेंगे तो बारूद लेंगे, धंधा होगा ना। अंग्रेज अपना चाल खेला बिज़नेस का। हिंदू मुसलमान साथ में रहते थे, दोनों को बांट दिया गया। अब लड़ाई कर रहा है पाकिस्तान तो उसको देता है बम, ये बारूद, ये सब। तो धंधा होगा ना, ऊँचे से ऊँचा उन्हों का यह धंधा है। परंतु ड्रामा में विजय भावी किसकी बनेगी?
बाबा
बाबा के बच्चों की, हिंदू की नहीं नहीं बाबा के बच्चों की विजयी होगी।
हिंदुओं की नहीं भारतवर्ष।
तो सौ परसेंट सर्टेन है, तुमने कोई भी तुम्हें कोई भी जीत नहीं सकता। बाबा हमें पूरा विश्वास दिला रहा है कि बच्चे तुम्हें कोई जीत नहीं सकता है, बाकी सब खत्म हो जाएँगे। तुम जानते हो नई दुनिया में हमारा राज्य होगा, जिसके लिए ही तुम पढ़ते हो, लायक बनते हो। तुम लायक थे, अब ना लायक बन पड़े हो, फिर लायक बनना है, ना लायक से लायक बनना है। गाते भी ना पतित पावन आओ, परंतु अर्थ थोड़ी समझते हैं। यह भी सारा जंगल है, यह है ही सारा जंगल, जंगल है कांटों का। अब बाप आए हैं, आकर कांटों के जंगल को गार्डन ऑफ फ्लावर बनाते हैं। मतलब हम सब कांटे थे, अब बाबा में ज्ञान गुण शक्ति देकर फूल जैसा बना रहा है। मतलब फूल कैसा होता है? खुशबूदार होता है। फूल कैसा होता है? कोमल होता है। और फूल कैसा होता है कि अगर कोई उसको पैरों से मसल भी दे तो उस फूल का खुशबू उसके पैर में लग जाता है। तो इसीलिए हम लोगों को अपनी स्थिति को नहीं छोड़ना है, है ना, अपनी स्थिति को नहीं बदलना, कांटा नहीं बनना। अगर कोई हमें हमारे साथ गलत भी कर रहा है तो हमारा खुशबू उसके साथ जरूर जाएगा। लोग बोले थे ना एक समय कि, कि मतलब इतना गाली दिए थे, इतना गाली, और मुँह से तो कुछ शब्द निकला नहीं था मेरे से, तो उस समय भैया भैया करके बात कर रहे थे उन लोगों से जो विरोध करने आए थे। तो लास्ट में वो बोल कर गए कि मीठ मोहिनी है बन गई है, मतलब पता नहीं कौन सा ज्ञान इसको दे दिया गया जो इतना मीठ मोहिनी हो गई है, और बोल कर गए उन लोग। तो ये एक तरह से अब बाद में फिर सब कुछ ठीक हुआ। तो इसीलिए बाबा कहता है कि बच्चे तुमको कांटे किसी भी कीमत में नहीं बनना, अगर कोई पैरों से भी मसल दे तो तुमको अपना खुशबू उसके पैरों में लग जाना, तो जहां जहां जाएगा तो बड़ा अच्छा खुशबू आ रहा है बोलेगा ना। तो वह डीटी वर्ल्ड है या डेविल वर्ल्ड है, लेकिन यहाँ बर्दाश्त ही नहीं होता है किसी को। दो बात कोई बोल दिया बर्दाश्त ही नहीं होगा, दो बात तो हम सुना के रहेंगे। तो आप क्या किए, आप तो अपना स्थिति गड़बड़ा दिए, रावण का विजय करवा दिए। तो सारी मनुष्य सृष्टि का राह समझाया है। तुम अभी राह समझते हो कि हम अपने धर्म को भूल धर्म भ्रष्ट हो गए हैं। अपने धर्म मतलब रावण संस्कार वो लेकर आया और वो राम रावण संस्कार लेकर आया। अगर वो राम का संस्कार ले ले तो उसका हार हो गया, लेकिन अगर हम रावण का संस्कार ले ले उसको देखकर तो उसका विजय हो गया। हम हार गए। हम सोच रहे हैं कि हम रावण का संस्कार लेकर जीत पा रहे, नहीं, हम हार गए।
तो धर्म भ्रष्ट, कर्म भ्रष्ट बन गए तो सब कर्म विक्रम ही होते हैं। फिर कर्म विक्रम अकर्म की गति तो बाबा तुमको समझा कर गए हैं ना, सब कुछ समझाए हैं बाबा। तुम समझते हो बरोबर हम कल ऐसे थे, आज हम ये बनते हैं। नजदीक है ना हमारा राज्य नजदीक आ रहा है कि नहीं? दिख रहा है ना कैसे बाबा कितना अच्छे से करवा रहा है। बाबा कहते कल तुमको देवता बनाया था, राज्य भाग्य दिया था, फिर सब कहाँ किया बताओ, हिसाब दो। हम बाबा हिसाब कहाँ से देंगे, हम लोग तो भूले हुए हैं। तुमको स्मृति आई ना, अभी आ रही है ना स्मृति कि भक्ति मार्ग बहुत चले, भक्ति मार्ग में हमने कितना धन गंवा दिया, कल की बात अब लगती है। बाप तो आकर हथेली पर बहिश्त देती है। यह ज्ञान बुद्धि में हमेशा रहना चाहिए। बाबा ने ये समझाया है, ये आंखें कितना धोखा देती, देखना चाहिए आत्मा, देखते हैं शरीर तो धोखा दिया ना, देखना चाहिए गुण तो दिखलाता है अवगुण। तो क्रिमिनल आई को ज्ञान से सिविल आई बनना बनाना है। अच्छा, मीठे मीठे सीखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते, शुक्रिया बाबा शुक्रिया। धारणा के लिए आज मुख्य सार, अपनी बेहद की डायरी में चार्ट नोट करना है कि हमने याद में रहकर कितना फायदा उठाया, आत्मिक स्वरूप में रहकर बाबा को कितना याद किया और फायदा कितना हुआ। घाटा तो नहीं पड़ा, घाटा अगर पड़ रहा है, दुख हो रहा है, तो आप समझिए सही याद नहीं जा रहा, आत्मिक स्थिति का याद नहीं है, देहभान का याद है। याद के समय बुद्धि कहाँ कहाँ गई, किसको किसको याद किया। इस जन्म में छोटेपन में हमने हमसे कौन कौन से उल्टे कर्म और पाप कर्म हुए हैं, ये भी नोट करो और बाबा को बता दो। जिस बात में दिल खाती है उसे बाप को सुनाकर हल्का हो जाना चाहिए। जिस बात में लगे कि बाबा हमसे ये गलती हुआ है, जानकारी नहीं था, हो गया, तो बाबा को सुनाकर हल्के हो जाए, कोई बात नहीं बच्चे आप ठीक कर लो। जब कोई भी पाप का काम नहीं करना, अब कोई भी पाप का काम नहीं करना है। वरदान है कर्म बंधन को सेवा के बंधन में परिवर्तन कर सबसे न्यारे और परमात्मा प्यारे बनो। आज देखिए कितना सुंदर वरदान मिला है। कर्म बंधन को सेवा के बंधन में परिवर्तन कर दो। बस सेवा के लिए हम जुड़े हैं, घर परिवार है, सेवा कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं कि वो हमें बांध रहा है कि तुमको यहाँ नहीं जाना वहां नहीं जाना। क्यों क्यों नहीं जाएंगे? तो हमें सेवा घर में भी लौकिकता निभाएं, लेकिन सेवा के सोचकर कि सेवा हम कर रहे हैं, पति हूँ पत्नी हूँ, ये भान से बंधे नहीं हैं। और सभी से न्यारे होकर परमात्मा के प्यारे बने। सभी से न्यारे होकर, सब आत्मा है, हमें बंधना नहीं है, कोई पति पत्नी यहाँ बाल बच्चा नहीं है।
तो परमात्मा प्यार ब्राह्मण जीवन का आधार है, लेकिन वह तब मिलेगा जब न्यारे बनोगे। जब हम सोच लेंगे आत्मा है तो अपने आप बंधन मुक्त हो जाएँगे, लेकिन हम सोचेंगे अब कैसे करेंगे, ये है रिश्ता निभाना, वो रिश्ता निभाना, तो आप बंधे रह जाएँगे। तो अगर प्रवृत्ति में रहते हो तो सेवा के लिए हो तुम। अगर आज शरीर छोड़ दे तो कौन करेगा? कौन करेगा? तो वो मंजूर है, लेकिन हम ऐसे बंधन मुक्त नहीं हो पाएँगे। ये कैसी बात है? आज ही एक बहन को बोले कि आप को सेवा कर रहा है ऐसे, तो बोली क्या करे, बेटी मेरा साथ नहीं छोड़ती, हम जहाँ जाएँगे बेटी को लेके जाएँगे। ये कैसा बंधन है? ये कैसा बंधन है कि बेटी बे को लेके चल रहे, बड़ी बेटी है, ये कैसा कि लेके चलेंगे, ऐसे सेवा होगा क्या? तो कभी भी ये नहीं समझो कि हिसाब किताब है, कर्म बंधन है, नहीं, कोई कर्म बंधन नहीं है। बाबा हम आपके साथ चल रहे हैं, लेकिन सेवा है। सेवा के बंधन में बंधने से कर्म बंधन खत्म हो जाएगा। सेवा भाव नहीं तो कर्म बंधन खींचता है, कैसे चाहेंगे, बेटा है, बेटी है, पति है, कैसे छोड़कर जाए, नहीं, सेवा हाँ जी करना है। तो जहाँ कर्म बंधन है वहां दुख की लहर भी आएगी, वही आत्मा आपको दुख देने के निमित्त बन जाएगी। तो सेवा के बंधन में खुशी होगी, इसीलिए कर्म बंधन को सेवा के बंधन में परिवर्तन कर दो कि बाबा ये सब बच्चे हैं आपके, आपने मुझे निमित्त बनाया इनकी सेवा के लिए, बस बंधने के लिए नहीं। तो बंधन में परिवर्तन कर, बंधन में परिवर्तन कर, न्यारे और प्यारे रहो तो परमात्मा के प्यारे जरूर बन जाओगे। तो हम सेवा कर दिए, घर में आप देखिए सारा काम कर दिए, उसके बाद सेवा में आ गए, कोई गलत काम तो करने नहीं आए हैं, तो इसीलिए एकदम डिटैच होना है। स्लोगन है, श्रेष्ठ आत्मा वो है जो स्वस्थिति द्वारा परिस्थिति को पार कर ले। बाबा आज तो इतना सुंदर सुंदर बात दे रहा ना कि सुबह से चल रहा था कि बाबा कैसे करेंगे आगे का, लेकिन बाबा क्लियर कर दे रहा है कि श्रेष्ठ आत्मा वो है जो अपनी स्वस्थिति से परिस्थिति को बदल दे, तो सब अच्छा हो जाएगा। ओम शांति।